Hello students, welcome again to learn with Ditiman. तो कल जो टेस्ट हुआ था क्लास नाइन्थ History का, तो आज उसका जो आंसर है वो मैं आपको बताने वाली हूँ। तो आप मैच कर लेना कि आपने क्वेश्चन के क्या-क्या आंसर दिए हैं और आपके कितने मार्क्स आते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन वन है, जो विशाल अन्नागार तथा विशाल स्नानागार किस सभ्यता में मिले हैं? तो इसका आंसर था सिंधु सरस्वती सभ्यता यानी मोहनजोदड़ो स्थल से। तो दोनों में से कोई भी ऑप्शन यदि आपको मिल जाता है एग्जाम में तो आप यही आंसर करेंगे। नेक्स्ट है, मैं थोड़ा सा स्पीड में बताऊंगी क्योंकि ये क्वेश्चन केवल आंसर आपको पता होने चाहिए। सिंधु घाटी सभ्यता की लिपि कैसी थी? पुरुषवेटन लिपि थी, यानी अपठनीय, जो पढ़ने योग्य पढ़ने योग्य नहीं थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन थर्ड, वैदिक काल में वर्ण व्यवस्था किस पर आधारित थी? तो वर्ण व्यवस्था जो थी वो कर्म पर आधारित थी। उसके बाद था फोर्थ, वक्राकार ईंटों के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए? तो इसका आंसर था चन्हूदड़ो से। नेक्स्ट क्या था, सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से ग्यारह बड़े कमरों के बड़े भवन की रचना मिली है? तो उसका आंसर है बालाथल, जो कि उदयपुर से। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्स, सिंधु घाटी सभ्यता के किस स्थल से तीन समाधि मिली हैं? इसका सही आंसर था कालीबंगा। नेक्स्ट है, कालीबंगा की खोज किसने और कब की थी? तो इसकी खोज उन्नीस सौ तिरपन में अमलानंद घोष ने की थी। नेक्स्ट, तेईसवें जैन तीर्थकर कौन थे? तो तेईसवें जैन तीर्थकर थे पार्श्वनाथ। क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें पूछा था मोक्ष प्राप्त करने के लिए महावीर स्वामी ने कौन से उपाय बताए थे? तो उन्होंने त्रिरत्न बताए थे, सम्यक ज्ञान, सम्यक दर्शन और सम्यक चरित्र। नेक्स्ट है क्वेश्चन टेन, बुद्ध के गृह त्याग की घटना को किस नाम से जाना जाता है? तो उनके गृह त्याग की घटना को जाना जाता है महाभिनिष्क्रमण। नेक्स्ट है इलेवन, भारत एशिया महाद्वीप में कहाँ स्थित है? तो इसका आंसर था कि यह एशिया महाद्वीप जो है वह दक्षिणी भाग के मध्य में स्थित है। जो एशिया है उसके दक्षिणी भाग के मध्य में स्थित है। या आपको ऑप्शन में ऐसे भी मिल सकता है कि एशिया के उत्तर पूर्व में स्थित है। नेक्स्ट है, सम्राट अशोक के पुत्र और पुत्री को श्रीलंका में संरक्षण किसने प्रदान किया था? तो इसका आंसर था राजा तिस्सा ने। क्वेश्चन थर्टीन का आंसर होगा, वियतनाम किस राज्य का आधुनिक नाम है? इसका नाम था चंपा।
दक्षिण में चोल साम्राज्य के किस प्रतापी शासक का मलाया द्वीप समूह पर व्यापारिक नियंत्रण था? तो इसका सही आंसर था प्रतापी राजा राजेंद्र चोल प्रथम। क्वेश्चन 15 का सही आंसर था मुद्रा राक्षस किसका नाटक है? विशाख दत्त का, जो संस्कृत भाषा में लिखा गया है। 16 क्वेश्चन का आंसर था कालिदास के प्रसिद्ध महाकाव्य, देखिए कुमार संभव और रघुवंशम, याद रखना है इसको आपको। उसके बाद है आर्य समाज की स्थापना कब की गई थी? यह की गई थी 10 अप्रैल 1875 में स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा। भारत का प्रथम समाचार पत्र कब प्रकाशित हुआ था? तो जो इंडिया गजट है, भारत का प्रथम समाचार पत्र 1774 में प्रकाशित हुआ था। नेक्स्ट था 19, आधुनिक भारत के निर्माता किसे कहा जाता है? राजा राममोहन राय को। क्वेश्चन 20 था मेवाड़ में सर्वप्रथम सोने के सिक्के किसने चलाए? तो बप्पा रावल ने चलाए थे 115 ग्रेनों का। क्वेश्चन 21, पृथ्वीराज चौहान गद्दी पर कब बैठे थे? तो देखो इसका आंसर था 11 वर्ष की उम्र में 1177 ईस्वी में वो गद्दी पर बैठे थे। नेक्स्ट है खातौली का युद्ध कब हुआ था? तो यह युद्ध हुआ है 1517 ईस्वी में इब्राहिम लोदी और राणा सांगा के बीच में, जिसमें इब्राहिम लोदी पराजित हुआ था। मीराबाई ने अपना अंतिम समय कहाँ बिताया था? तो इसका आंसर था द्वारिका में, जो कि गुजरात में पड़ता है। 24 था गिरी सुमेल का युद्ध कब हुआ था? ये क्वेश्चन जो है वो इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा। 5 जून 1544 में मालदेव के सेनापति जैता कूपा और शेरशाह के बीच में, जिसमें जैता और कूपा वीरगति को प्राप्त हुए थे। राव मालदेव के सेनापति कौन थे? देखिए वही जो गिरी सुमेल के युद्ध में जिन्होंने शेरशाह सूरी के साथ युद्ध किया था, जैता कूपा। 26 का क्वेश्चन था राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड किसे कहते हैं? तो इसका आंसर था भगत आंदोलन को, जिसे गोविंद गुरु ने, गोविंद गिरी ने चलाया था। नेक्स्ट 27, चिपको आंदोलन की घटना कब हुई थी? यह हुई थी खेजड़ली जोधपुर में भाद्रपद शुक्ल दशमी विक्रम संवत सत्रह सौ सत्तासी ईस्वी में। नेक्स्ट तेरह ताली नृत्य किसकी प्रार्थना में किया जाता है? तो इसका सही आंसर था रामदेव जी की प्रार्थना में। नेक्स्ट है 29, इसका था कि संत दादू दयाल के कितने शिष्य थे? तो इसका सही आंसर होगा 52 शिष्य। नेक्स्ट था लास्ट जो है कि मारवाड़ के पंचपीर कौन से हैं? तो देखिए आंसर था रामदेव जी, मांगलिया जी, गोगा जी, पापू जी और हड़बू जी। तो बहुत बच्चों ने पहले ही कमेंट कर दिया था कि हमारे 29 मार्क्स आए हैं, 30 मार्क्स आए हैं, तो आप लोग भी मैच कर लीजिएगा और बताइएगा कितने आपके मार्क्स जो हैं वो आए हैं। अभी भी मैं आपसे कह रही हूँ कि जो History के 9th और 10th चैप्टर हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.